हेलो फ्रेंड्स, मैं धर्मेंद्र अपने यूट्यूब चैनल Amazing Pathshala में आप लोगों का पुनः स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो लेक्चर में मैं आप लोगों के लिए English grammar का एक बेहद इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आया हूं। जी हाँ दोस्तों, आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग सीखेंगे कुछ ऐसी verbs के बारे में जिनका दोस्तों कह सकते हैं कि फर्स्ट, सेकेंड और Third form में कोई परिवर्तन नहीं रहता है, अर्थात वो एक जैसी रहती हैं। अर्थात दोस्तों आज हम सीखेंगे एक समान फॉर्म्स वाली Verb. ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये ऐसी Verb होती हैं जो परीक्षाओं में कह सकते हैं बार-बार पूछी जाती हैं और जिससे दोस्तों कंफ्यूजन की स्थिति क्रिएट होती है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आइए आज हम कुछ ऐसी Verb का अध्ययन करते हैं जिनका कह सकते हैं कि तीनों फॉर्म अर्थात फर्स्ट, सेकेंड, Third form में कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो आइए दोस्तों इसको क्रमशः देख लेते हैं। तो दोस्तों आइए इसको क्रम से लिखते हैं पहले। तो दोस्तों जो आप लोगों को एक बात और जाननी चाहिए, जो क्रिया की First form होती है वो दोस्तों क्या होती है, प्रेजेंट tense में होती है और वो प्लूरल होती है। क्रिया की जो First form होती है या Verb की जो First form होती है वो हमेशा प्रेजेंट tense में होती है और दोस्तों वो हमेशा प्लूरल होती है। ठीक है, ये ये बात आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। ठीक है दोस्तों, तो आपका पहला यहाँ पे पॉइंट हो जाएगा प्रेजेंट, यानी Verb तो लिखेंगे हम प्रेजेंट फॉर्म, उसके बाद उसका मीनिंग। ठीक है दोस्तों, हम Verb तो लिखेंगे उसकी मीनिंग भी, अर्थात हिंदी में अर्थ जानेंगे उसका मतलब क्या होता है। उसके बाद दोस्तों पास्ट फॉर्म, ठीक है, पास्ट फॉर्म, और इसका आखिरी हो जाएगा पास्ट पार्टिसिपल, पार्टिसिपल। ठीक है दोस्तों, पास्ट पार्टिसिपल यानी आप इसको क्या कह सकते हैं, ये आपका Verb का First form हो गया। और दोस्तों पास्ट फॉर्म को हम क्या कहते हैं, Second form, और पास्ट पार्टिसिपल को Third form कहते हैं, या इसको पास्ट परफेक्ट भी कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, तो आइए दोस्तों इसमें पहली हमारी जो Verb होती है वो होती है दोस्तों बेट। क्या होता है दोस्तों, पहली Verb बेट होता है, बी ई टी बेट। तो बेट मीन्स दोस्तों क्या होता है, शर्त लगाना। क्या होता है, जैसे बैटिंग होता है ना, शर्त लगाना, तो ऐसे बेट, बेट आपका क्या होता है, शर्त लगाना। ठीक है, तो बेट का अर्थ यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, शर्त लगाना। ठीक है दोस्तों, और इसका जो कह सकते हैं कि Second form जो होता है वो बेट होता है, अर्थात उसमें कोई परिवर्तन हम नहीं करते हैं। अर्थात जो बेट होता है उसका फर्स्ट, सेकेंड और Third form क्या होता है, सेम होता है। तो नेक्स्ट Verb है दोस्तों आप लोगों के लिए कास्ट। क्या होता है दोस्तों, कास्ट होता है, C O S T, cast. Cast मतलब दोस्तों क्या होता है, तो कास्ट मतलब दोस्तों फेंकना होता है। कास्ट मीन्स फेंकना, यहाँ पे ओ नहीं ए होगा दोस्तों, C A S T, cast means फेंकना।
क्या होता है? फेंकना। तो इसका दोस्तों कह सकते हैं कि जो सेकंड होता है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है, अर्थात सेकंड और थर्ड भी कास्ट ही होता है, ठीक है। और नेक्स्ट दोस्तों आपकी ऐसी ही Verb है तो दोस्तों वो क्या है? Burst. Burst, B U R S T, burst. Burst means क्या होता है? फटना होता है, ठीक है। नेक्स्ट आपकी हो जाएगी B U R S T, burst. Burst means फटना। फटने मतलब जैसे कोई एक्सप्लोजिव होना यानी विस्फोट होना, उसके संदर्भ में दोस्तों, तो बर्स्ट मीन्स फटना। तो आपका क्या हो जाएगा, इसका सेकेंड और थर्ड क्या होगा? सेम होगा, अर्थात इसके कह सकते हैं कि Verb में परिवर्तन नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट आपकी है तो दोस्तों आपका है कट। क्या है? C U T, cut. Cut means दोस्तों क्या होता है? कट मीन्स काटना होता है। तो दोस्तों जो कट होता है उसकी कह सकते हैं कि आ, अर्थ क्या होता है? काटना, और उसकी सेकेंड और थर्ड फॉर्म में कोई परिवर्तन नहीं होता, अर्थात कट का कट ही रहता है, कट कट कट, ठीक है दोस्तों। तो नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों जो कि है हिट। अगला आपके लिए Verb है ऐसी जिनका फॉर्म में परिवर्तन नहीं होता है, वो क्या है दोस्तों? हिट है। हिट मतलब क्या होता है? चोट मारना, ठीक है दोस्तों। हिट करना मतलब चोट मारना, जैसे फुटबॉल वगैरह सब खेलते हैं तो हिट करते हैं तो वो चोट मारते हैं एक तरह से, ठीक है। तो दोस्तों इसका क्या होता है, आपका Second form हिट ही रहता है और थर्ड में भी कोई परिवर्तन न होकर वो हिट ही रहता है। नेक्स्ट है दोस्तों आप लोगों के लिए हर्ट। क्या है? H U R T, hurt. Hurt means क्या होता है? चोट पहुंचाना, चोट पहुंचाना, ठीक है दोस्तों। चोट पहुंचाना मतलब किसी को घायल कर देने से मतलब है। तो आपका क्या हो जाएगा? हर्ट मीन्स चोट पहुंचाना। तो इसका भी दोस्तों क्या होता है, सेकेंड और थर्ड फॉर्म में हम कोई परिवर्तन नहीं करते हैं, ठीक है दोस्तों। हर्ट का फर्स्ट सेकेंड थर्ड अर्थात उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। आगे देखते हैं दोस्तों कुछ ऐसी और भी Verb हैं जैसे लेट। तो लेट मतलब दोस्तों क्या होता है? लेट मीन्स देना। लेट मीन्स क्या होता है? देने के संदर्भ में, तो लेट मीन्स देना होता है। तो दोस्तों लेट का भी क्या होता है, कह सकते हैं कि सेकेंड और थर्ड फॉर्म सेम होता है, अर्थात लेट ही रहता है। आइए दोस्तों अगला ऐसी Verb देख लेते हैं कौन जिसका मतलब कह सकते हैं कुछ उसमें परिवर्तन नहीं होता। तो दोस्तों ऐसी हमारी अगली Verb है पुट। पुट मतलब दोस्तों क्या होता है? पुट मीन्स रखना होता है। पुट मीन्स रखना। और दोस्तों इसका सेकेंड और थर्ड क्या होता है? सेम होता है, अर्थात पी यू टी पुट, अर्थात इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता। तो दोस्तों देख रहे हैं कि आप कुछ ऐसी Verb हैं जिसके कह सकते हैं कि फर्स्ट सेकेंड थर्ड फॉर्म में कोई परिवर्तन नहीं होता। तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और कुछ ऐसी और Verb का अध्ययन कर लेते हैं जिनके कह सकते हैं कि प्रेजेंट, पास्ट और पास्ट पार्टिसिपल के फॉर्म में कोई परिवर्तन नहीं होता है।
नेक्स्ट Verb है दोस्तों जिनके कह सकते हैं कि फर्स्ट सेकेंड थर्ड फॉर्म में कोई परिवर्तन नहीं होता। तो अगली Verb है दोस्तों आप लोगों के लिए रीड। क्या है? R I D read. Read मतलब दोस्तों क्या होता है? मुक्त करना, ठीक है, मुक्त करना, छोड़ देना, है ना, मुक्त करना। तो दोस्तों इसका कह सकते हैं पास्ट फॉर्म अर्थात सेकंड भी क्या होता है? रीड ही होता है, थर्ड भी रीड होता है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट Verb देख लेते हैं जो कि क्या है आपकी R E A D read. Read means क्या होता है, ये तो आप लोग अच्छी तरह जानते होंगे। रीड मीन्स पढ़ना होता है, ठीक है। तो दोस्तों रीड का कह सकते हैं फर्स्ट सेकंड और थर्ड जो होता है वो परिवर्तन नहीं होता है, लेकिन दोस्तों वही पढ़ने में इसको परिवर्तन होता है, अर्थात जब इसका उच्चारण करते हैं तो उसमें परिवर्तन होता है। तो सेकंड थर्ड को हम क्या पढ़ते हैं? रेड या राइड पढ़ा जाता है ना, रेड या रेड भी पढ़ देते हैं, ठीक है दोस्तों। तो आपका क्या हो जाएगा? रीड का फर्स्ट सेकेंड थर्ड फॉर्म परिवर्तन नहीं होता है दोस्तों। आर आई डी रीड मतलब मुक्त करना, लेकिन R E A D read read means पढ़ना। इस चीज़ को देख रहे हैं उच्चारण सेम है, लेकिन आ, उसका जो कह सकते हैं अर्थ जो है दोस्तों वो परिवर्तन, यानी अर्थ और उसका कह सकते हैं कि जो वर्ड है वो परिवर्तन है, ठीक है दोस्तों। आइए कुछ और Verb को देख लेते हैं जिनके फर्स्ट सेकेंड थर्ड फॉर्म में कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो दोस्तों ऐसी ही एक Verb है दोस्तों आप लोगों के लिए सेट, ठीक है दोस्तों। सेट, सेट मीन्स क्या होता है? तो दोस्तों सेट मीन्स जैसे आपका बैठाना होता है ना, सेट करना, तो बैठाना, बैठाना। और दोस्तों छिपना भी होता है, जैसे सूर्य होता है ना, सूर्य का अस्त होना या छिपना, तो उस अस्त, उस अर्थ में हम क्या करते हैं, सेट का यूज करते हैं, ठीक है। तो सेट मतलब बैठाना प्लस छिपना दोनों आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इसका क्या होता है, सेकंड अर्थात पास्ट फॉर्म भी सेम होता है प्लस इसका थर्ड फॉर्म भी सेम होता है, यानी first second third form same अर्थात सेट सेट सेट, ठीक है। आइए एक और देख लेते हैं दोस्तों आगे, जो कि आप लोगों के लिए है spread, S P R E A D, S P R E A D spread. Spread means दोस्तों क्या होता है, फैलाना, विस्तार करना, ठीक है। तो इसका माने क्या हो जाएगा, फैलाना, फैलाना। तो दोस्तों इसका सेकेंड फॉर्म क्या होगा, सेम रहना है, क्योंकि हम लोग ऐसी Verb के बारे में आज अध्ययन कर रहे हैं जिनके फर्स्ट सेकेंड थर्ड फॉर्म में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है, ठीक है दोस्तों। तो अगला है दोस्तों आप लोगों के लिए एक और है bid, B I D, bid. Bid मतलब दोस्तों बीड तो दो Verb होती है, लेकिन आइए दोनों के बारे में अध्ययन करेंगे। तो दोस्तों यहाँ जो बीड है, बीड माने क्या होगा यहाँ पे, आ, कह सकते हैं कि नीलाम करना है ना, नीलाम करना या बोली लगाना, ठीक है, नीलाम करना। किसी की बोली जब लगाई जाती है दोस्तों तो उसको बीड कहा जाता है, बीडिंग होता है ना। तो आपका क्या हो जाएगा, बीड मतलब नीलाम करना। तो इसका क्या होगा, सेकेंड और थर्ड सेम रहना है, अर्थात बीड ही रहेगा। और दोस्तों एक Verb और होती है, जैसे आपका उसको भी बीड ही होता है। जैसे मान लीजिए हम आपको यहाँ लिख देते हैं कॉर्नर पे, तो जैसे आपका क्या है बीड, तो बीड का मतलब यहाँ दोस्तों क्या है, आज्ञा देना। ठीक है दोस्तों, यहाँ जो बी I D bid का मतलब नीलाम करना या फिर बोली लगाना था, लेकिन दोस्तों यहाँ पे देख रहे हैं बी I D ही है, लेकिन इसका मतलब क्या होगा, आज्ञा देना। लेकिन दोस्तों इसका देख रहे हैं कि जो नीलाम करने वाला बीड है उसका तीनों फॉर्म तो सेम था, लेकिन इसका दोस्तों बदल जाता है। तो बीड मतलब दोस्तों जब आज्ञा देने के सेंस में आएगा तो दोस्तों इसका Second form क्या होता है, बी ए डी ई, बेड पढ़ते हैं ना। तो आप लोग नरेशन अगर मेरे videos को देखे हो narration वाला, तो उसमें दोस्तों मैंने इसका जिक्र किया था। ठीक है, तो बेड हो जाएगा और उसके बाद दोस्तों इसका थर्ड क्या हो जाएगा, बीडेन हो जाएगा। ठीक है, तो देख रहे हैं कि जो आज्ञा देने वाला जो बीड होता है उसका first form bid, second bade और थर्ड में बीडेन हो जाता है। लेकिन दोस्तों वहीं जब नीलाम करने या फिर बोली लगाने की बात आएगी उस सेंस में आएगा तो बीड का अर्थ में कह सकते हैं कि जो सेकंड और थर्ड फॉर्म है उसमें परिवर्तन नहीं होता है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अब हम कुछ ऐसी भी Verb का अध्ययन कर लेते हैं दोस्तों जो क्या होता है कि उसका सेकंड और थर्ड फॉर्म दोहरे रूप में होता है, अर्थात दो टाइप के होता है। जैसे दोस्तों आइए देख लेते हैं, के एन आई टी, इसको क्या पढ़ें, के एन आई टी दिया, इसको नीट पढ़ा जाता है। ठीक है दोस्तों, नीट मीन्स क्या होता है, बुनना। क्या होता है, बुनना। बुनना मतलब दोस्तों जैसे कपड़े की बुनाई करना है ना, तो उसके सेंस में आता है। नीट मतलब बुनना होता है। तो दोस्तों इसका सेकंड क्या होता है, नीट, है ना, इसको नीट ही पढ़ेंगे। और इसका कह सकते हैं एक और होता है नीटेड, है ना, यानी सेकंड इसका नीट भी है और नीटेड भी होता है। अगर इसमें से आप कोई लिखेंगे तो आपका गलत नहीं होगा। नेक्स्ट है तो इसका दोस्तों नीट ही होगा, जैसे उसमें कोई परिवर्तन नहीं हो, हो रहा था तो यहाँ भी परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन यहाँ पे आपका जैसे नीटेड क्या हो जाएगा, नीटेड। तो दोस्तों यदि आप बुनने का नीट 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 लिखते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं, या फिर नीट नीटेड नीटेड लिखते हैं तो भी आपकी Verb क्या होगी, करेक्ट होगी। ठीक है, ठीक है दोस्तों, देख रहे हैं इसका जो सेकंड और थर्ड फॉर्म है दो रूपों में, अर्थात इसको हम दोहरे रूप वाली Verb कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ऐसी ही कुछ और Verb है दोस्तों, आइए उसके बारे में भी देख लेते हैं। जैसे आपकी दोस्तों है क्विट, सुने होंगे दोस्तों, quit, Q U I T, quit. इसको क्या पढ़ेंगे, क्विट। क्विट मतलब छोड़ना, है ना, किसी चीज़ को छोड़ के चले जाना तो क्विट होता है। तो क्विट मीन छोड़ना, इसका सेकंड क्या होगा, क्विट हो जाएगा, और थर्ड क्या होगा, क्विट हो जाएगा। तो दोस्तों ये तो सेम है, लेकिन इसका क्या हो जाएगा आपका, जैसे इसमें ईडी जोड़ के बनाया गया था सेकंड थर्ड, तो उसमें इसमें भी जोड़ के ऐसे बनाया जाता है क्विटेड। क्या लिखा जाता है, क्विटेड, क्विटेड। ठीक है दोस्तों, आखिरी एक ऐसी और Verb है दोस्तों जिसका कह सकते हैं सेकंड और थर्ड फॉर्म दोहरे रूप में होती है, अर्थात उनका दो रूप होता है। ठीक है दोस्तों, वो क्या है आपको दोस्तों, Wed, W E D wed. Wed मतलब दोस्तों क्या, तो वेडिंग से मतलब है, है ना, तो वेड मतलब विवाह, विवाह करना, है ना, तो विवाह करना। तो दोस्तों इसका क्या हो जाएगा, कह सकते हैं इसमें भी अगर आप वेड का वेड ही तीनों में लिखते हैं कोई दिक्कत नहीं है, वो भी आपकी Verb सही होगी। तो लेकिन दोस्तों इसको हम दूसरे रूप में भी लिख सकते हैं, तो आपका क्या हो जाएगा, वेडेड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वेडेड। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आज हम लोगों ने कुछ ऐसी कह सकते हैं कि Verb या क्रिया का अध्ययन किया है दोस्तों, जिनका फर्स्ट, सेकंड और Third form में कोई परिवर्तन नहीं होता है, अर्थात उनका जो रूप होता है या जो फॉर्म होता है वह एक जैसा होता है। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये ऐसी Verb होती हैं जिनका कह सकते हैं कि हिंदी में जब TRANSLATION देने के लिए मतलब किया जाता है, आपको दिया जाता है करने के लिए, तो ये ही आमतौर पे पूछी जाती हैं ताकि आपको कन्फ्यूजन क्रिएट। लेकिन दोस्तों यदि आप लोग इसका अच्छे से अध्ययन कर लेते हैं तो आपको कन्फ्यूजन की स्थिति कहीं भी नहीं होगी। तो ठीक है दोस्तों, यदि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा है तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, और दोस्तों यदि आप लोगों ने चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि दोस्तों जैसे ही मैं कुछ और इंटरेस्टिंग videos आप लोगों के लिए लाऊं उसके लिए नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। तो दोस्तों इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।